श्रीशांद, सामने है दिलशान और ये जबर्दस शॉट, कुल पे जड़ा है चौका, तौस जीत ये किया है बैटिंग का फैसला, 2011 फिनाले, एक और बढ़िया शॉट, एक और चौका, स्टेडियम में सनाटा, बहरी किनारा है बढ़िया ये कैच है, विरेंदा सेमा बढ़िया जाहीर खान, शॉट ये खड़क है, खूबसूरत, कुमार संगारा, इस बार कदमो का इस्तमाल, और वन बाउंस, तौ बाउंसे, सेक और चौका, ये खूबसूरत शॉट है, इसको आप लूप में देखिए, प्रेट डाउंद, देखना पड़ेगा, देखना प बजन सेंग, राउंद दा स्टाम्स, तिलक रतने, दिल्शान, बगड़ लिया, बगड़, अरे वा, ये एक लीम बोल्ड आउट वे, महेला जैवर्द ने, कवर ड्राइव, हूबसूरत है, जस्ट शॉट ये गें थी, और कड़क ये शॉट है, वो मीलो रास्ता वहां खा ये, युगरा सिंग, इस बार, कराईयों का क्या बढ़िया गिया, इस तमाल, लेट कट, इस बार कदमों का इस्तमाल कर, फुल टॉस में तबदील किया गेंद को, चोके में तबदील किया गेंद को, श्रिलंकन क्रिकेट के दिल और धरकन है ये, शॉट और ही लगाया किना बिल्कुल लगा है एक बार धिर युवरा सिंग विनेवर दचिपसा डाउं सिंग इस देर जबर्दस्त एक और सफलता यहाँ देखिये डेफ टाच और इस टाच के साथ पहुँच गए अपने पचास तक महेला जैवर्द ने महत्वपूर यह अर्द शाताग वर्लकुप फाइनल की पहली पारी में सीधा हाथ मुआर बैठे हैं जाहीर खान गेन नहीं हो या पुरानी इनकी वही है कहानी यॉरकर तो यह अच्छी दिलेंगी शॉट उससे भी जाधा कड़क है महेला जैवर्द ने मुनाफवटेल की गेंध है और शॉट यह कड़क है और मिलेगा चौक का बिल्कुल 100% यह थोड़ा सा आगे वाला पाउंग खूला है नुवन कुलु सेकरा ने इसे स्टैंज बे भीजा है अड़े खड़े शॉट वान खेड़े में इनसाइड आउट इस पर लिखा है क्लास कैपिटल लेटर्स महेला जैवर्द ने सेंचरी इन वर्लकुप फाइनल वाड़ प्लेर मात्र चौला सी गेंदे शतक से ऐलाम किया है यह खिलाड़ी खास है बहुत खास है शिलंका की जान है वाड़ प्लेर अड़े होकर भारती है क्राउट ने भी अभी नंदन किया है इस खिलाड़ी का वालकुप के फाइनल में शतक कि जारा परेरा एक और बढ़िया शॉट एक और चौका तीजी से रन बटोर रहे हैं आटिंग पावर प्लेइन प्रोग्रेस इस बार भी बल्ला घुमाया है इस बार भी छे वटोरा है क्या बात है 274 पर छे टॉस जीत के बैटिंग का फैसला अब अगर भारत को 28 साल के बाद वर्लकप उठाना है तो बनाने होंगे बॉने 300 रन्स विरेंदा सेवा के साथ साचिन रमेश टेंडूल कर लासित मलिंगा तीन स्टम्स के सामने है बिल्कुल सामने है अमपार ने दिया है आउट वीरू क्या करेंगे ये टी आरेस का इस्तमाल करेंगे और मुझे लगता है गवा देंगे ये तीन स्टम्स के बीच में ही गिरी थी और पिल्कुल मिडल स्टम्स के मिडल में जाके लगने वाली प्लेयर भी गवा है और रिव्यू भी बड़ी सफलता बड़ी मच्छी को पसा ली है जाल में फर्स बॉल बाउंडरी फॉर विरेंदर सेवा वोलका फाइनल ये अच्छा शॉट है गवातम का मिल जाएगा चौका तेन डुलकर तेन डुलकर थोड़ी सी शॉट थी थोड़ी सी वाइड थी जड़ दिया है चौका इस मैदान के हर कोने को ये पहचानते हैं हवा में जरूर है लेकिन गैप में भी है फॉलाडी दुरुस्त है तंग दुरुस्त है भारी किनारा ये बढ़िया कैच ये कैरी हुआ है गुमार संगा खारा ने पकला लासित मलिंगा स्लिंगा मलिंगा ये सिरफ वान खेडे में सन्नाटा नहीं है ये पूरे देश भर में सन्नाटा विराट कोली पैरों पर मट डालें आप इनको बहुत बढ़िया खेलते हैं दो दिल्ली के लड़के और इस बर भी चौका हलका सा कदमों का किया था इस्तमार एक अच्छी गेंद को एक चौके वाली गेंद में तबदील किया कीपर उपर जरूर खड़ा है लेकिन सिर्फ निहार रहा है इस शॉट को इस शॉट तो ये भी कड़क है क्या इसमें उतनी ताकत है वन बांस चौक का गौतम गंभी मतया मुली धरन एक रन के साथ पहुच गए है अपने पचास तक वॉलकप फाइनल में अर्दशाता ये याद रखे जाएंगे लम्हें क्या भारत पहुच पाएगा दोसो बिचतर तक विराट कोली का ये बड़ी आकट शॉट इतनी छोटी गेंद नहीं थी शॉट ये बड़ा कड़क था नहीं नहीं और रे वाट अग्याश दिलगरत ने दिल शान दोबारा देखना पड़ेगा बार बार देखना पड़ेगा दिल शान ने दिल तोड़ दिया भारत का क्योंकि ये है तीसरी सफलता वन हैंडेड इनकी शान में कसीजे बढ़े जाएंगे दिल अगरत ने ये क्या शॉट है महेंदु सिंग धोनी स्पेशल शॉट आम पंच थोड़े मा मारता है शॉट वाइड कवर्स के ऊपर से चौका ये भी कलग शॉट है तेजी से बढ़ रहा है भारत विजय की ओर ये तो जबरदस शॉट है बैक फूट से पंच मारा है एक बार फिर पहले फास बोलर अब स्पिनर्स बैक फूट से इतनी ताकत से शॉट लगाना आसान काम है नहीं यू मेस आए हेड गौतम गंबीर मातर तीन रन दूर थे अपने शतक से थिसारा परेरा ने ना सिरफ यहां विकेट ली है बलकि इस मुकाबले में जान ठूब दी है अब आए है यू वरास से और आते ही छाब लगा दी अपनी मुहर लगाई है इस खेल पर ओवर पॉइंट गजब गजब माही मार रहा है बहुत तेज है बहुत तेज है यह रॉकेट की स्पीड से निकला अगे बल्ले पे लगा तो लिखा था चौका फुल टॉस है फुल टॉस नहीं डालने का यूगरा सिंग मारने का स्लोर वान थी उसको पढ़ लिया और जड़ दिया महेंदर सीख धोनी क्लासिक और यह माही का बल्ला घूमा इस बार वान थीड़े नहीं इस बार पूरा भारत वार्श जूमा अठाइस साल के बाद बन गया है भारत एक बार फिर विश्व विजेता ICC World Cup 2011 इंडिया आर दे न्यू चैंपियन्स वाड़ परफॉर्मस इंडिया ओन फायर पूरा वर्ल्ड जा स्टैंड़ एन अड्मायर दिस इस अचैंपियन टीम यह चैंपियन्स की टीम है यह चैंपियन टीम है अन्बिलीवेबल छे विकेट से इस मुकाबले को जीत पहली बात कपिल्स जेविल्स और अब धोनी के धुरंदर यह वो चमचमाती हुई ट्रोफी वेल ड़न टीम इंडिया दे मैं ब्लू अन फायर वेल ड़न टीम इंडिया जै हिन